तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। नेताजी Subhash Chandra Bose. इस निबंध को आज हम लोग पढ़ेंगे और लिखना सीखेंगे। Subhash Chandra Bose जो हैं वो कौन थे, कहाँ के रहने वाले थे, उनके माता-पिता कौन थे, इन सब बातों के बारे में हम इस वीडियो में देखते हैं। तो बिना समय गवाए चलिए चलते हैं और देखते हैं हिंदी निबंध। नेताजी Subhash Chandra Bose का जन्म 23 जनवरी 1897 को हुआ। 23 जनवरी 1897, ये याद रखना आपने। और इनका निधन 18 अगस्त, 18 अगस्त 1945, 1945 में हुआ था। जब इनकी मृत्यु हुई तो ये केवल 48 वर्ष के थे। वो एक महान भारतीय राष्ट्रवादी नेता थे जिन्होंने ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारत की आज़ादी के लिए द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान बड़ी हिम्मत से लड़ाई की थी। नेताजी 1920 और 1930 के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्वच्छंद भाव युवा और कोर नेता थे। वो 1938 में कांग्रेस अध्यक्ष बने, हालांकि उन्नीस सौ उनचालीस में उन्हें हटा दिया गया था। नेताजी भारत के एक क्रांतिकारी स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने बहुत संघर्ष किया और एक बड़ी भारतीय आबादी को स्वतंत्रता संघर्ष के लिए प्रेरित किया। जिस प्रकार से महात्मा गांधी जी आज़ादी के संग्राम में एक अहम भूमिका निभाते थे, उसी प्रकार से नेताजी भी एक अहम भूमिका निभाते थे। तो बच्चों, इन दिनों हमारे विद्यालय में, या आप जानते ही होंगे कि नेताजी Subhash Chandra Bose की जन्म जयंती 125 वर्ष मना रही है। 125 वर्ष उनकी जन्म जयंती जो है वो मनाई जा रही है। उसी उपलक्ष्य में निबंध प्रतियोगिता जो है, अंतर्राष्ट्रीय निबंध प्रतियोगिता, इंटरनेशनल एसे कंपटीशन और नेताजी Subhash Chandra Bose और स्वामी विवेकानंद, इन दोनों के ऊपर इंटरनेशनल कंपटीशन हो रही है, जिसमें जो भाग लेने वाले प्रतिभागी हैं उनको अच्छे अच्छे पुरस्कार मिलने की संभावना भी है। तो इस निबंध में आप लोग मेन पॉइंट्स को समझेंगे। मैं इसी प्रकार की एक और वीडियो भी बनाऊंगा जो स्वामी विवेकानंद जी के ऊपर आधारित भी होगी, और अगर आपको कुछ अधिक शब्दों में निबंध चाहिए तो वो भी मैं आपको बनाऊंगा। नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करना आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपको क्या और ऐसे भी चाहिए, और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस चैनल में ऐसी अनेक वीडियोस आपको दिखेंगी जो आपको सफलता की ओर लेके जाएंगी। आपका एक सब्सक्राइब जो है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। आप सब्सक्राइब करें चैनल को, वीडियो लास्ट तक देखें, लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में अपने इम्पॉर्टेंट कमेंट्स जो हैं वो लिखें। मैं आपको उसी समय आपके कमेंट्स का जवाब दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये 250 शब्दों का एक निबंध है।
ठीक है, तो भारतीय इतिहास में Subhash Chandra Bose एक सबसे महान व्यक्ति और बहादुर स्वतंत्रता सेनानी थे। भारत के इतिहास में स्वतंत्रता संघर्ष के लिए दिया गया उनका महान योगदान अविस्मरणीय है। वो वास्तव में भारत के एक सच्चे बहादुर हीरो थे, जिसने अपनी मातृभूमि की खातिर अपना घर और आराम त्याग दिया था। वो हमेशा हिंसा में भरोसा करते थे। जिस प्रकार से गांधी जी अहिंसा में करते थे, वो हिंसा में करते थे। हिंसा कहने का तात्पर्य यह है कि बेकसूरों को नहीं मारते थे, बल्कि जो सामने से तलवार लेके आ रहा हो उसके सामने मस्तक नहीं झुकाते थे, उसके साथ हमला करते थे, उसके साथ पूरा मुकाबला करते थे। और ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता पाने के लिए सैन्य विद्रोह का रास्ता उन्होंने चुना था। ठीक है, और किसी ने भी सैन्य विद्रोह का रास्ता नहीं चुना था। Subhash Chandra Bose अकेले थे जिन्होंने उस समय सेना का विरोध करने के लिए एक रास्ता चुना था। ठीक है, उनका जन्म एक समृद्ध हिंदू परिवार में 23 जनवरी 1897, अठारह सौ सत्तानवे को उड़ीसा के कटक में हुआ था। ये एक याद रखने वाली बात है। उड़ीसा में उनका जन्म हुआ था और कहाँ हुआ था? कटक में। उनके पिता जानकी नाथ बोस थे, जो एक सफल बैरिस्टर थे, और माँ प्रभावती देवी एक गृहिणी थी। प्रभावती देवी उनकी माँ का नाम था, पिता का नाम था जानकी नाथ। ये कुछ एक मेन फोकस करने वाली बातें होती हैं, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, ये सब आपको पता होने चाहिए। ठीक है, एक बार उन्हें ब्रिटिश प्रिंसिपल के ऊपर हमले में शामिल होने के कारण कलकत्ता प्रेसिडेंसी कॉलेज से निकाल दिया गया था। देखा कितने मतलब एक ऐसे बच्चे थे कि उनको कभी भी ब्रिटिशियन ब्रिट जो ब्रिटिश लोग थे वो कभी पसंद ही नहीं थे और बिना डरे वो हमेशा उनका विरोध करते थे। उन्होंने प्रतिभाशाली ढंग से आईसीएस की परीक्षा को पास किया था, लेकिन उसको छोड़कर भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई से जुड़ने के लिए 1921 में असहयोग आंदोलन से जुड़ गए थे। इसी असहयोग आंदोलन में और भी बहुत सारे लोग जुड़े थे, जिनमें भगत सिंह जी का नाम भी आता है। ठीक है, 1921 में असहयोग आंदोलन से वह जुड़ गए थे। नेताजी ने चितरंजन दास के साथ काम किया, जो बंगाल के एक राजनीतिक नेता, शिक्षक और बंगलार कथा नाम के बंगाल साप्ताहिक में पत्रकार थे। बाद में वो बंगाल कांग्रेस के वॉलंटियर कमांडेंट, नेशनल कॉलेज के प्रिंसिपल, कलकत्ता के मेयर और उसके बाद निगम के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किए गए थे। अब आप यहाँ देख रहे होंगे कि बहुत सारे जो शब्द हैं वो मुश्किल हैं, ठीक है, आप उन शब्दों का अर्थ अगर जानना चाहते हैं तो नीचे पूछ सकते हैं। जब भी हम लोग कोई निबंध लिखते हैं तो उस निबंध में ऐसे शब्द होने चाहिए जो अपने आप में एक इम्पोर्टेंस रखते हों। उन शब्दों को नहीं लिखना है जो डेली बोलचाल में बोले जाते हैं, कुछ विशेष शब्द लिखने तभी हमें उसके अच्छे अंक मिलते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे शुरू करते हैं। अपनी राष्ट्रवादी क्रियाकलापों के लिए उन्हें कई बार जेल जाना पड़ा, लेकिन वो इससे ना कभी थके और ना ही निराश हुए। नेताजी कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुने गए थे, लेकिन कुछ राजनीतिक मतभेदों के चलते गांधी जी के द्वारा उनका विरोध किया गया था। वो पूर्वी एशिया की तरफ चले गए, जहां भारत को एक स्वतंत्र देश बनाने के लिए उन्होंने अपनी आज़ाद हिंद फौज को तैयार किया। ये आज़ाद हिंद फौज जो थी उनकी एक बहुत अच्छी आर्मी थी, जो देश के लिए मरने के लिए उतारू थी, कुछ भी करने को उतारू थी। यही एक लहर थी जिससे अंग्रेज जो थे वो डर गए थे और भारत छोड़ के भाग गए थे। उनका जो योगदान है हमारे देश को आज़ाद करने में वो अविस्मरणीय है, वो कभी भूलने वाला नहीं है। हमें ऐसे सेनानियों के प्रति हमेशा नतमस्तक रहना चाहिए। ये एक निबंध था जिसे आपने अभी यहाँ देखा भी है और इसको सुना भी है और समझा भी है। उम्मीद है आप ऐसे ही और भी वीडियोस देखेंगे जो हमारे चैनल पे आने वाली हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। स्वामी विवेकानंद जी के ऊपर जो वीडियो है वो भी जल्दी ही बन जाएगी। आप यूं ही देखते रहें संस्कृति SANSKRIT SARITA। तब तक के लिए धन्यवाद।